दिल से दिल तक ओनली ओन रेडियो चनार 90.4 अगर आप कुछ अच्छा सुन रहें तो आप सुन रहें रेडियो चनार रेडियो चनार 90.4 FM से मैं हूँ आर जे साहिल मुजफर और हर धड़कते दिल और परक्ती निगाख को मेरी तरफ से प्यार, महबत और खलूज बरा सलामु अलेकुम दोस्तो दिल से दिल तक की आज की जो कहानी है वो शुरू होती है एक बड़े बिजनसमेन के आफिस से जितना बड़ा बिजनस उतनी ही ज़्यादा टेंशन, उतनी ही ज़्यादा परेशानी और इसी कश्म-कश्मे गहरी सोच में है कि ये भी कोई जिन्दगी है, इतनी सारी परेशानी है मुझे, इतनी सारी टेंशन है मुझे अचानक उसकी नजर अपने आफिस की खिड़की से बाहर पड़ी रोड पे जहां पे एक विकारी भीक महांग रहा था इस बिजनस मैंने थोड़ी देर के लिए इस विकारी को देखा और उपर वाले की बारगाह में शुकर किया कि थैंक गॉड अट लीस्ट मैं भीकारी तो नहीं हूँ मेरे पास उपर वाले ने बहुत कुछ दिया और अपने तरीके से उपर वाले का शुकरिया अदा किया ये जो भीकारी वहां पे भीक मांग रहा था थोड़ा सा आगे चल के दूप में निड़ाल बहुत परेशान मन ही मन में सोच रहा ये भी कोई जिन्दगी है मेरी एक विकारी मुझे उपर वाले ने बना दिया हाथ फैलाने पड़ते हैं मुझे अपनी रोजी रोटी के लिए लोगों के सामने इसी कश्म कश्मे था कि इसकी नजर सड़क के उस पार एक और विकारी पे पड़ी जिसकी एक टांग ही नहीं थी और वो सड़क के किनारे बैट कर लोगों से भीक मांग रहा था तो इस विकारी ने उपर वाले का थैंक्यू कहा कि एट लिस्ट मैं चल सकता हूँ फिर सकता हूँ और लोगों से भीक मांग सकता हूँ मैं इस जैसा तो नहीं हूँ थोड़ी देर के बाद ये जो सड़क पे विकारी बैठा था ये मन ही मन में सोच रहा था क्या जिंदगी है मेरी पूरे दिन मुझे यहां पे सड़क पे बैठ के एक ही जगा लोगों से भीक मांगनी पड़ती है मैं चल भी नहीं सकता ढंग से ये भी कोई जिंदगी है बहुत परेशान था ये इतने में वहां से एक एम्बलन्स निकली जिसमें एक पेशन्ट था जो बहुत ही क्रिटिकल कंडिशन में था इस बिकारी ने देखा कि इस एम्बलन्स में लोग रो रहे हैं और वो पेशन्ट बहुत क्रिटिकल कंडिशन में था इसने उपर वाले का शुकर अदा किया थैंक्यू कहा उपर वाले को at least मैं बीमार तो नहीं हूँ मैं सही सलामत हूँ क्या हुआ मेरी एक टांग नहीं है मैं यहाँ पे भीक मांग रहा हूँ हॉस्पिटल में नहीं हूँ एम्बलन्स में नहीं हूँ और यह जब एम्बलन्स हॉस्पिटल पहुँची इस बीमार को वहाँ से stretcher पे hospital के अंदर लिया गया तो ये मन ही मन में ये patient सोच रहा था क्या जिन्दगी है मेरी मैं बीमार हूँ hospital में हूँ मेरी health ठीक नहीं है ये कौन सी जिन्दगी है इतने में इस patient की नजर पड़ी एक stretcher पे जहां पे एक dead body थी death हुई थी और उसकी family उसको अब घर ले जा रहे थे और इस patient ने उपर वाले का शुक्रिया अदा किया at least मैं तो जिन्दा हूँ मैं मरा नहीं हूँ बीमार हूँ तो क्या हुआ और जो ये dead body थी अब ये क्या सोच रही है दोस्तो ये जो dead body ये कुछ भी नहीं सोच सकती ये मरा हुआ है दुनिया में हर एक इंसान उपर वाले की दी हुई नेमतों का थेंक्यू कर सकता है लेकिन एक मरा हुआ इंसान बिल्कुल नहीं कर सकता अब आपको ये सोचना है आप जिन्दा है कि मरे हुए है अगर आप उपर वाले से थेंक्यू कह रहे है हर एक चीज के लिए जो उसने दी है तो आप जिन्दा है और अगर आप थेंक्यू करना भूल गए है आपने कभी थेंक्यू किया ही नहीं है तो आप जिन्दा नहीं है दोस्तो उपर वाले ने इनसान को बेश की मत तुफूं और नेमतों से नावाजा है और एक इनसान का ये फर्ज बनता है कि वो हर एक बार उपर वाले को grateful रहे थैंक्यू कहे उपर वाले ने जितना दिया है जितना अता किया है उसमें उपर वाले का थैंक्यू कहे क्योंकि attitude of gratitude is the key जी हाँ दोस्तों जब भी मौका मिले उपर वाले का थैंक्यू कहो हाँ जिन्दगी में और अच्छा करने की कोशिश करो लेकिन साथ में जो जो भी आपके पास है जितनी भी चीजें हैं उनके लिए उपर वाले का शुक्रिया करो बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके बस कुछ भी नहीं है फिर भी वो थैंक्यू करते रहते हैं ग्रेटफुल रहते हैं ग्राइटिटूड के साथ जिन्दगी गुजारते हैं ये एक चोटी सी कहानी है रेडियो चिनार के स्टूडियो से और हर बार हमारी ये कोशिश रहती है कि आप तक एक ऐसी positive message पहुँचाए जो हमारी life पे एक बहुत बड़ा impact डाले आज इस कहानी के जरिये भी मैं आप तक यही message पहुँचाना चाहता हूँ कि जिन्दगी में खुश रहो जिन्दगी में प्यार बांटो और जिन्दगी में खुशियां बांटो जो उपर वाले ने दिया है उसमें खुश रहो complaint करने की जरूरत नहीं है क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास कुछ भी नहीं होता फिर भी वो खुश होते हैं बस आज भी यही message दूँगा खुश रहो, शाद रहो, शादाब रहो, जहां रहो, आबाद रहो जी हाँ दोस्तो इसी उम्मीद के साथ कि होप टो See you soon sometime on the beaches of the world sipping orange juice in the sunshine मैं बार बार कहता हूं मैं हर बार कहता हूं कि आओ कुछ ऐसा करें कि दुनिया हम पे नाज करें Till the time we meet again थैंक यू फो वाँचिंग दिल से दिल तक only on Radio Channel 90.4